So hi friends, welcome to Biostudy with Nikhil YouTube channel. Here we learn biology in simple way. So Maharashtra state board new syllabus हम देख रहे हैं ऑफ class 12th biology का। सो, हमने एलेवंथ के भी कुछ चैप्टर अपलोड कर दिए, लगभग थ्री चैप्टर, एंड ट्वेल्थ के हमने टोटल यहाँ पर fifteen out of thirteen, thirteen हमने चैप्टर्स अपलोड कर दिए, दो हम जल्दी अपलोड कर देंगे। सो, आपके लिए मैं लेकर आया हूँ यहाँ पर difference between series, video series. इसमें हम क्या करेंगे तो एक क्वांटिटी को, एक फिनोमिनन को दूसरे फिनोमिनन के साथ क्या करेंगे, कंपेयर करेंगे, और कंपैरिजन में वो हमें जल्दी से जल्दी हमको याद रहेगा। ओके, सो ये क्या होगा तो ये, ये जो है स्मार्ट वे में स्टडी होगी उसको कंपैरिजन, ओके, कंपेयर करके। सो मैं आपके लिए लेकर आ रहा हूँ डिफरेंस बिटवीन सीरीज, क्योंकि मेरा एक ही मिशन है कि आपको 90 अबोव मार्क्स मिलने चाहिए बायोलॉजी के अंदर, और मुझे लगता है कि आप ज़रूर लोगे। सो अगर आप लेना चाहते हो bio study with Nikhil YouTube channel की वीडियो देखकर 90 अबोव मार्क्स, तो प्लीज़ कमेंट करो। ओके, सो video series हमारा शुरू है डिफरेंस बिटवीन, तो चलिए शुरू करते हैं। सो, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं inspiration and expiration के बारे में। सो inspiration एंड expiration क्या होता है, तो फर्स्ट हमें, हमने देखा, ये पहले देख चुके हैं हम, जो हमारा एट चैप्टर है उसमें। सो रेस्पिरेशन जो प्रोसेस होती है इसमें क्या होता है तो ये इंटरसेलुलर है, मतलब दो सेल के बीच में होती है। ओके, इसलिए इसको हम इंटरसेलुलर बोलते हैं। एंड ये कैसी है तो कैटाबॉलिक है। कैसी है, कैटाबॉलिक मतलब क्या होता है तो ये डिस्ट्रक्टिव, कैटाबॉलिक मतलब डिस्ट्रक्टिव होता है, एनाबॉलिक मतलब कंस्ट्रक्टिव रिएक्शन होती है। सो, इसमें क्या किया जाता है तो ये कॉम्प्लेक्स कंपाउंड को यहाँ पर ब्रेक किया जाता है सिंपल कंपाउंड के अंदर। सो उसको हम क्या बोलते हैं तो रेस्पिरेशन। ओके, एंड जो रेस्पिरेशन होती है वो यहाँ पर दो इसमें डिवाइड होती है, एक होती है इंस्पायरेशन और दूसरे होता है उसमें प्रोसेस होता है expiration. So inspiration and expiration को हम कंपेयर करेंगे और कंपेरिजन के अंदर कम समय के अंदर, कम समय के अंदर ज़्यादा से ज़्यादा हम उसको समझेंगे। ओके, सो इसलिए यह है हमारी video series, कौन सी, डिस्टिंक्स और difference between. Okay, so first में हम देखेंगे इंस्पायरेशन, देन देखेंगे एक्सपायरेशन। सो जो इंस्पायरेशन होता है वो किसको बोलेंगे एंड एक्सपायरेशन किसको बोलेंगे। So inspiration, inspiration is an active process. ये कैसी है, ये एक्टिव प्रोसेस है। कौन सी, इंस्पायरेशन। एंड एक्सपायरेशन कैसी है तो पैसिव प्रोसेस है। पैसिव, हम इंस्पायरेशन मतलब क्या, तो हम जब बाहर के एनवायरनमेंट की जो एयर है वो अंदर लेते हैं, इनहेल करते हैं, उसे हम बोलते हैं इंस्पायरेशन, और जब बाहर डालते हैं उसे हम बोलते हैं एक्सपायरेशन। ओके, सो जब हम एयर अंदर लेते हैं तो इंस्पायरेशन, बाहर डालते हैं तो ये यहाँ पर एक्सपायरेशन। सो जो जब हम एयर अंदर को लेते हैं तब हमें क्या करना पड़ता है तो इनहेल करना पड़ता है एयर को। सो इसलिए कैसी प्रोसेस है तो ये एक्टिव है, बिकॉज हमको ये खुद करनी करनी पड़ती है। एंड जो पैसिव प्रोसेस है ये कौन सी, एक्सपायरेशन। एक्सपायरेशन मतलब क्या, तो हमारे बॉडी से जब हम जो गैसेस है वो बाहर डालते हैं, सो फर्स्ट में अंदर लेते हैं, देन कार्बन डाइऑक्साइड बाहर डालते हैं, ऑक्सीजन अंदर लेते हैं। ओके, सो जो एक्सपायरेशन है वो है यहाँ पर पैसिव प्रोसेस एंड यहाँ पर इंस्पायरेशन है एक्टिव प्रोसेस। ओके, सो ये आप ध्यान में रखो। दूसरी बात, during inspiration diaphragm be contract डायफ्रैगम जो होता है वो कॉन्ट्रैक्ट हो जाता है। डायफ्रैगम क्या है तो ये रेस्पिरेटरी सिस्टम का एक पार्ट है एंड वो कॉन्ट्रैक्ट होता है एंड बिकम फ्लैट, वो कॉन्ट्रैक्ट हो जाता है। जैसे ही आप क्या करते हो तो इनहेल करते हो, एयर को अंदर लेते हो तो डायफ्रैगम जो है वो फ्लैट बन जाता है, वो कॉन्ट्रैक्ट हो जाता है, वो कम हो जाता है। ओके, सो इतना अगर है तो वो कॉन्ट्रैक्ट हो जाता है। देन यहाँ पर during expiration diaphragm relax, diaphragm क्या हो जाता है तो डायफ्रैगम रिलैक्स हो जाता है, become dome shape, dome shape बन जाता है ऐसा। यहाँ पर क्या हुआ था, कॉन्ट्रैक्ट हुआ था यहाँ पर, और यहाँ पर क्या हुआ तो यहाँ पर डोम शेप हो गया। ओके, सो ये आप बात या ध्यान में रखो। उसके बाद during inspiration intercostals muscles contract. Intercostals muscles क्या होती है सर, जो रिब्स होते हैं हमारे, रिब्स होते हैं, स्टमक हमारी जो बॉडी है, चेस्ट है, वहाँ पर रिब्स होते हैं, और रिब्स के बीच में जो मसल्स होते हैं, रिब्स के जो बीच में मसल्स होते हैं उसको हम बोलते हैं यहाँ पर intercostal muscles. Okay, so clear है। सो, इसमें क्या होता है, Inspiration में इंटरकोस्टल मसल जो होते हैं वो कॉन्ट्रैक्ट हो जाते हैं एंड Expiration में इंटरकोस्टल मसल्स रिलैक्स हो जाते हैं। ओके, सो बहुत ही सिंपल ये बात है। ओके, इसमें क्या होगा, Inspiration में इंटरकोस्टल मसल कॉन्ट्रैक्ट एंड यहाँ पर होगा intercostal muscles relax during expiration. Okay, ये ध्यान में रखो। उसके बाद यहाँ पर फोर्थ है, during inspiration ribs pull upward, sorry outward. Okay, so ribs कहाँ पर जाएगा तो बाहर आएंगे एंड स्टर्नम इज राइज, मतलब वो बढ़ जाएगा। एंड Expiration में क्या होगा तो रिब्स जो होगा, रिब्स आर पुल्ड इनवर्ड, इसमें क्या होगा तो आउटवर्ड, इसमें क्या है तो inward, and sternum lower, lower बन जाएगा। ओके, इसमें राइज होगा। ओके, सो मतलब ये ऊपर जाएगा, सो बाहर आएगा ऊपर जाएगा, और इसमें लोअर मतलब ये इनवर्ड अंदर जाएगा एंड लोअर मतलब ऐसा आएगा। सो, सबसे पहले जो यहाँ पर रिब्स होती है, रिब्स तो हमको पता है। उसके बाद जो यहाँ पर स्टर्नम होता है, स्टर्नम क्या है तो एक ऐसा बोन है जहाँ पर रिब्स जो होती है वो ऐसे अटैच होती है। ओके, उसे हम बोलते हैं स्टर्नम। सो, जब Inspiration होता है तब क्या होता है, रिब्स पुल आउटवर्ड, रिब्स बाहर आएंगे, रिब्स क्या होगा यहाँ पर तो रिब्स जो है वो बाहर आएंगे और जो स्टर्नम है वो ऊपर जाएगा। Okay, and during expiration ribs pull, pull inward, जो रिब्स है वो अंदर की तरफ जाएंगे एंड स्टर्नम लोअर, स्टर्नम नीचे आएगा। यहाँ पर रिब्स बाहर आए थे और स्टर्नम ऊपर गया था। ओके, सो ये Inspiration and Expiration में ध्यान में रखो। और जो लास्ट यहाँ पर जो फाइव नंबर का डिफरेंस है वो है during inspiration the space in the thoracic cavity increase. क्या हो जाता है तो स्पेस क्या हो जाता है, इंक्रीज हो जाता है। क्यों हो जाता है इंक्रीज, तो सिंपल सी रीजन है, हमारे अंदर जो है बाहर की हवा आती है, एनवायरनमेंट की एयर आती है। सो इसलिए जो, जो यहाँ पर क्या है, सिंपल में एक बलून ले लो। सो ये बलून है, अगर इसमें हमने बाहर से क्या किया, यहाँ पर एयर को अंदर डाला तो क्या होगा, इसका वॉल्यूम इंक्रीज हो जाएगा। सो इसकी जो कैविटी है, कैविटी बोले तो हॉलो स्पेस, उस कैविटी जो इंक्रीज हो जाएंगी, यहाँ पर कैविटी ऐसी है तो यहाँ पर बढ़ जाएगी कैविटी। ओके, सो ये बात आप ध्यान में रखो। सो Inspiration में क्या होता है तो हम एयर को अंदर लेते हैं और एयर को अंदर लेंगे तो क्या होगा, क्या होगा तो थोरेसिक जो कैविटी है वो इंक्रीज होगी। सो जब हम क्या करते हैं, इनहेल करते हैं, एयर को अंदर लेते हैं तो थोरेसिक कैविटी बढ़ती है। And during expiration the space in the thoracic cavity decrease.
बिकॉज अंदर ली हुई गैसेस को हम बाहर डालते हैं, इसलिए जो हमारा फर्स्ट में जो नॉर्मल था वो उसी जगह पर आ जाएगा जो हमारा कैविटी है। ओके, सो Expiration में क्या होता है, thoracic cavity decrease, cavity decrease, okay, and यहाँ पर थोरेसिक कैविटी इंक्रीज, ये आप ध्यान में रखो। सो, अब देखते हैं इसमें, अब हम, हमने देख लिया कि Expiration एंड Inspiration में यहाँ पर क्या डिफरेंस होता है। अब एक एक हम उसको रिवाइज करते हैं शॉर्टकट में। ओके, सो Inspiration क्या है, तो एक एक्टिव प्रोसेस है। उसके बाद Expiration क्या है, तो भाई पैसिव प्रोसेस है। Then during inspiration diaphragm contract and become flat, इसमें क्या होता है, diaphragm relax become dome shape, clear है। Inspiration इंटरकोस्टल मसल्स कॉन्ट्रैक्ट हो जाती है एंड इंटरकोस्टल मसल्स Expiration में रिलैक्स हो जाती है। उसके बाद during inspiration rib pull outward and sternum is rise, इधर ribs pulled inward and sternum is lower. And during inspiration the space in the thoracic cavity increase and the space in the thoracic cavity during expiration decrease. So जो हमने यहाँ पर रेड रेड यहाँ पर मैंने जो उसको यहाँ पर क्या किया है तो उसको बॉक्स बनाया है या फिर अंडरलाइन किया है, वो इंपॉर्टेंट है, वो आप ध्यान में रखो। सो ये आपको चार मार्क के लिए एग्जाम में आ सकता है। ओके, सो इसमें एग्जाम की बात तो छोड़ो तो, लेकिन आपका यहाँ पर कंसेप्ट क्लियर हो जाता है। Inspiration Expiration को हम कंपेरेटिवली देखेंगे तो अच्छा होगा। सो एट चैप्टर में हमने इसको फुल्ली यहाँ पर डिटेल में एक्सप्लेन किया है, लेकिन ऐसे क्वेश्चन आपको आ सकते हैं difference between inspiration and expiration. Okay, so यहाँ पर हमने क्या देखा तो difference between inspiration and expiration देखा। सो अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ कमेंट करो, मैं इस पर और वीडियो बनाऊंगा ऐसे ही। ओके, सो हमारा जो difference between series है मैं बहुत आगे बढ़ाऊंगा। सो ये हो गया यहाँ पर Inspiration एंड Expiration के बारे में। सो मुझे लगता है कि आपको समझ में आ गया होगा। So thanks for watching Biostudy with Nikhil YouTube channel. Please like and subscribe to our channel. Thank you so much.